झारखंड में चुनाव अंतिम चरम पर है। लगातार लोग जो आपको बताया कि चौथे चरण का जो मतदान है वो आज उसकी प्रक्रिया सुबह से ही चल रही है, शाम तक इसकी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। लास्ट चरण, अंतिम चरण, पांचवा चरण को लेकर जो प्रत्याशी मैदान में हैं उन्होंने अपनी पुरजोर ताकत झोंक दी है। लगातार जनता के बीच जा रहे हैं और जनता से उम्मीद कर रहे हैं। जिस तरह से उनके मुद्दे हैं, जो भी जनता के मुद्दे हैं, उनसे दावे भी करते नजर आ रहे हैं, वादे करते नजर आ रहे हैं कि अगर वो जीत कराएंगे तो जनता की आवाज को विधानसभा के पटल पर रखने की कोशिश करेंगे। इस वक्त हम Jamtara में मौजूद हैं, जहां से हमारे साथ निर्दलीय प्रत्याशी Tarun Gupta जी हैं, जो पहले बीजेपी में थे और इन्हें पूरी उम्मीद थी कि बीजेपी से इन्हें टिकट दी जाएगी, लेकिन अंतिम वक्त पर अगर कहें कि इन्हें टिकट नहीं दिया गया। इसके बाद तरुण जी ने कहा कि जिस तरह से जनता उनके साथ है तो वो निर्दलीय मैदान में जाएंगे और जीत कराएंगे। तरुण जी, आज चौथे चरण का मतदान संपन्न हो गया है, कुछ घंटे ही बाकी हैं, लेकिन पांचवा चरण जो कि आप भी उसमें हैं, पांचवें चरण में आपके क्षेत्र के मतदाता भी अपने मत का प्रयोग करेंगे, कितनी उम्मीदें हैं जीत को लेकर?
देखिए, पूरी दुनिया उम्मीद पे टिकी हुई है और लोग जब घर से ही निकलता है तो कुछ न कुछ उम्मीद लेके ही निकलता है। अगर जिसके दिल में उम्मीद नहीं हो तो वो आगे नहीं चल सकता है। और पूरा कॉन्फिडेंस के साथ, क्योंकि आप यहाँ पूछ लो, ये गांव में मैं पहली बार आ रहा हूं क्या? बराबर आता हूं। और कोई भी गांव में, पूरी विधानसभा के किसी भी गांव में आप चले जाओ, हर बार जाता हूं। किसी का मरनी हो, शादी हो, कोई भी फंक्शन हो, कभी कोई कार्यक्रम हो, तो उन कार्यक्रमों में शिरकत करने का काम करता हूं, उनके सुख दुख में शामिल होने का काम करता हूं। और पार्टी ने जो पिछले दिनों निशिकांत दुबे जी ने गांधी मैदान में खुले मन से कहा था कि लंगड़ा हो, काना हो, चोर हो, अपराधी हो, किसी को भी अगर भारतीय जनता पार्टी टिकट देती है तो आप सभी जनता Jamtara की उनको जिताइए। तो मैं उसी दिन समझ गया था, क्योंकि उस श्रेणी में मैं आ नहीं रहा था, न मैं अपराधी था, न काना था, न लंगड़ा था। तो लगा कि पार्टी का सोच और दिशा और दशा बदल गई है। तो ऐसे समय में जो भी निर्णय लिया उन्होंने, और विवेकपूर्ण निर्णय लिया, और जनता आक्रोशित है, कार्यकर्ता आक्रोशित है, एक एक बुद्धिजीवी आक्रोशित है कि ऐसे लोगों को उम्मीदवार बनाया गया जिन्हों इतनी अहंकारी है, लोगों से कभी मिलता नहीं है, जुलता नहीं है, कार्यकर्ताओं को सम्मान नहीं करता, सिर्फ जीवन में एक ही मकसद रखा, पैसा कमाओ, पैसा कमाओ, पैसा कमाओ।
तरुण जी, आपने वाकई में कहा कि जिस तरह से आप एक बीजेपी के सच्चे सिपाही के तौर पे काम कर रहे थे, आपको उम्मीद भी नहीं थी कि आपकी टिकट कट सकती है। आपने पूरी उम्मीद की थी कि केंद्र केंद्रीय नेतृत्व जो है वो आप पे विश्वास करेगी, आपको टिकट देगी, लेकिन अभी जो है आप निर्दलीय मैदान में हैं और तमाम, या फिर बीजेपी की बात करें, कांग्रेस की बात करें, वो लोग चुनौतियां खड़ी कर सकते हैं। क्या आपको लगता है कि आपने जिस तरह से सालों बीजेपी के लिए काम किया, अब निर्दलीय हैं तो चुनौती हो सकती है?
नहीं, देखिए, मैं बत्तीस साल पार्टी में रह के पार्टी का निस्वार्थ भाव से सेवा किया, लेकिन जो पार्टी की सोच थी 2009 से लेकर के 2019 तक 10 सालों में पार्टी ने यहाँ के विचारधारा, यहाँ के कार्यकर्ताओं के विपरीत, यहाँ के जनता के विपरीत, यहाँ पर जो उम्मीदवार थोपने का काम किया, हमको लगा कि अब सब्र का बांध टूट गया और मुझको लगा कि नहीं, अब जनता के बीच में जाना चाहिए, न कांग्रेस न भारतीय जनता पार्टी, मैं यहाँ के जनता के लिए उम्मीदवार हूं और जनता ने मुझे खड़ा किया है, मैं खुद नहीं खड़ा हूं। जब मेरे यहाँ मैं सभी पूरे विधानसभा के लोगों को बुलाया था, उस समय लोगों ने कहा, मुझसे आग्रह किया कि आप चुनाव लड़ो, और उसकी ताकत के बदौलत ये चुनाव लड़ रहा हूं। और एक एक कार्यकर्ता देखो पूछे, मैं गरीब आदमी हूं और सारे गरीब के लोग, अब देख लो सब लोग, ये गरीब के लोग, मैं गरीब का सेवा के साथ उनका आशीर्वाद लेकर ये लड़ाई लड़ रहा हूं। हमारे पास कोई हेलीकॉप्टर नहीं है। आज जोगी जी यहाँ उतरा हेलीकॉप्टर पे, 200-500 लोग भी नहीं जुटा। क्यों नहीं जुटा बताओ? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आता है, अब 500 हजार आदमी नहीं जुटता है, यहाँ तो 500 लोग ऐसे ही जुटे हुए हैं मेरे साथ। तो बताओ यहाँ का जोगी मैं हूं न दूसरे लोग हैं? और जनता से जुड़ा होने के कारण यहाँ का जोगी मैं हूं, इसलिए जो जनता का निर्णय होगा उनको स्वागत के साथ मानूंगा और जनता के लिए लड़ाई लड़ रहा हूं। और 20 दिसंबर को, 23 दिसंबर को जो मतगणना आएगा उसमें जीत के दिखाऊंगा, इन जनता के भरोसे जीत के दिखाऊंगा।
तरुण जी, आपने आ, कहा कि आपको जीत की पूरी उम्मीद है, आ, लेकिन अगर हम आ, बात करें आ, आपके मुद्दे की, तरुण जी की मुद्दे की बात करें, जिन मुद्दों को लेकर वो आमने सामने हैं, जनता के जो मुद्दे हैं, आखिर वो कौन से मुद्दे हैं जिनको लेकर आप लोगों के बीच?
देखो आप मैडम, सबसे बड़ी मुद्दा यहाँ पे है कि 30 सालों तक बाप बेटा ने जो शासन किया यहाँ पे, 5 साल इरफान अंसारी आया, 25 साल फुरकान अंसारी आया, लेकिन आप देख लो यहाँ के नौजवानों को रोजगार नहीं मिल पाया। आज सबसे बड़ा मुद्दा है यहाँ पलायन का। आज यहाँ के जो बेरोजगार लड़के हैं, तमिलनाडु में, मद्रास में, दिल्ली में, बम्बई में 500-300 रुपया के दिहाड़ी में काम करने जा रहा है। एक बार जो किसान खेती करता है उसी को साल भर खाता है, दोबारा उपज नहीं कर पाता, पानी की सिंचाई की व्यवस्था नहीं है। आप जो किसान जो भी उपज लगाता है, धान लगाता है, सिर्फ भगवान भरोसे लगाता है कि पानी होगा समय पे, धान होगा तो वो एक साल में खाऊंगा। ये स्थिति है, कोई बेहतर सुविधा नहीं है, चेक डैम नहीं बना, गांव के किसानों के लिए पानी की सुविधा नहीं हुआ, बच्चों की पढ़ाई की सुविधा नहीं हुआ, स्कूलें बंद हो गई, मिड डे मील नहीं मिल रहा है, स्वास्थ्य की सुविधा नहीं है। यहाँ पर कोई घटना होती है, Jamtara अस्पताल ले जाता है, तुरंत रेफर कर देता है, जाओ धनबाद ले जाओ, डॉक्टर नहीं है, कौन देखेगा इसको? तो ये जो मूलभूत सुविधा है, आज देश के आजादी के 70 सालों के बाद हम गरीब आदमी के लिए पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य की अगर सुविधा नहीं दे पाए तो ऐसा शासन चलाने से क्या लाभ है?
क्या मैडम गलत बोल रहा हूँ? तो
देखिए तरुण जी, जिस तरह से अगर आपने कहा कि ये तमाम मुद्दे लेकर आप जनता के बीच जाएंगे, हम बात करें अगर आपकी, तरुण जी की या फिर सरयू राय की, संयोगवश ही सिलेंडर ही दोनों को मिल गया है और एक तरफ सरयू राय जी जो मुख्यमंत्री के खिलाफ ही चुनाव लड़ रहे हैं, तो क्या ये जो तमाम मुद्दे हैं, एक तरफ सरयू राय जी ने भी हमेशा आवाज उठाई, मुखर वक्ता रहे, सरकार में रह के भी उन्होंने सरकार के खिलाफ आवाजें उठाई और आपने भी कहा कि आपको विश्वास था लेकिन नाउम्मीदी ही हाथ लगी, तो क्या लगता है कि विधानसभा के पटल तक तरुण जी और सरयू राय जी के जो गैस सिलेंडर है उसके लॉ से वहां पे तपिश बढ़ेगी?
<laughs> देखो, आप पूरे क्षेत्र में घूम जाओ, घर घर गैस सिलेंडर पहुंच गया। लोग एक ही चीज बोल रहा है, गैस सिलेंडर। ना हाथ चाहिए ना फूल चाहिए, फूल में तो दुर्गंध हो गया, हाथ तो कटा हुआ है, तो गैस चाहिए। और गैस के बिना ना खाना बनेगा, और जब खाना नहीं बनेगा तो पेट कैसे चलेगा, चलेगा क्या? और यही अहंकार जो है, ये रघुवर दास जी का जो अहंकार है, उसको सरजू राय ने गैस सिलेंडर से खत्म करने का काम किया है। और यहाँ का जो बीजेपी का प्रत्याशी है वो इतना अहंकारी है कि आप उनसे बात करने में घबराओगे, उसको भी इस सिलेंडर से खत्म करने का काम करूंगा। और जनता मेरे साथ है, इनका विश्वास है, निश्चित तौर पे ये चुनाव जीत के दिखाऊंगा आपको।
चलिए तरुण जी, आपने कहा कि चुनाव जीत कर आएंगे। एक आखिरी एक आखिरी सवाल आपसे ले लेते हैं। जिस तरह से देश में अभी बवाल है, लगातार एनआरसी और जो कैब है यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को लेकर लगातार बवाल हो रहे हैं। आपने देखा जामिया इस्लामिया विश्वविद्यालय में कई छात्रों के साथ प्रदर्शन हुए, आप इसको किस नजरिए से देखते हैं?
देखो, इन सारे बवालों से गांव के लोगों को कोई मतलब नहीं है, देश के अंदर क्या चल रहा है उनसे कोई मतलब नहीं है। लोगों को चाहिए दो वक्त का रोटी, रहने के लिए छत, बिजली, पानी, ये चाहिए। कोई व्यक्ति हर आप गांव पे चले जाओ, हर रिक्शा चलाने वाला भी चाहता है कि मैं सम्मान से जीऊं, और सम्मान से जीने का अधिकार हर देश के नागरिक को है। आज आप पेट में रोजगार नहीं दे पा रहे हो, अन्न नहीं दे पा रहे हो, एनआरसी के मुद्दे है, राम मंदिर के मुद्दे, ये सब तो चलता ही रहेगा, लेकिन गरीबों के चेहरे पे जो मुस्कान होना चाहिए वो मुस्कान छीन गया है, और वो मुस्कान लाने का काम मैं करूंगा। आज समाज के अंतिम व्यक्ति है, पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय जी ने जो परिकल्पना किया था बीजेपी का कि समाज के अंतिम व्यक्ति तक मैं विकास का किरण पहुंचाऊंगा, कहां चला गया? दलाल बीच में क्यों आ गया? आज गरीबों को पेंशन नहीं मिल रहा। आप यहां भी देख लो, बहुत सारी महिलाएं होगी, आप पूछ लो, साठ साल उम्र हो गया, पेंशन नहीं मिल रहा है। सरकार चिल्ला रही है, मैं घर घर पेंशन दे रहा हूं, घर घर पेंशन दे रहा हूं, वृद्धावास दे रहा हूं, क्यों नहीं मिल रहा है? कौन लोग हैं जो बीच में ऐसी खड़मंगल कर रहा है? तो इन सारे बातों को समझना पड़ेगा। और जो यहाँ के जो विधायक है, उन्होंने पांच सालों में विनाश के कगार पे यहाँ पर व्यवस्था पहुंचाने की, आज यहाँ से जुरगुडी से आप यहाँ से धनबाद जाने की सुविधा है, सड़क बन गई, पुल नहीं बन पा रहा है, पानी आ जाता है, लोग का आना जाना बंद हो जाता है। कौन करेगा इसको? करना तो विधायक को चाहिए था, लेकिन कुछ नहीं करता। तो सिर्फ जात के नाम पे वोट दो। अभी बीजेपी वाला आता है तो हिंदू के नाम पे दो, वो साले कांग्रेस वाले घूम रहे हैं तो वो बोलता है मुसलमान के नाम पे दो। न मैं मुसलमान के नाम पे वोट मांग रहा हूं, न हिंदू के नाम पे मांग रहा हूं, मैं इंसानियत के नाम पे वोट मांग रहा हूं। अगर आपको लगता है Tarun Gupta अच्छा आदमी है, अच्छा इंसान है, तो आप इसकी मदद करो, नहीं तो मेरी विदाई करो। मैं यही मुद्दे लेके जा रहा हूं। और ये कोई जात धर्म और पार्टी की लड़ाई नहीं है, ये चुनाव है अच्छा व्यक्ति चुनने का, जो आपके बीच में रहे, आपके साथ सम्मान के साथ बैठाए, और जब आप उसके दरवाजे पर जाए तो आपको बगल में बैठा करके सम्मान करे। आज मैं कोई भी गांव अब चले जाऊं, मैं पांच दस लोगों को नाम से जानता हूं, पुकारता भी हूं कि मैं आपको जानता हूं। ये हमारी खासियत है। और ये बत्तीस सालों में इसी पूंजी के आधार पे आज निर्दलीय मैं चुनाव लड़ रहा हूं। बत्तीस साल तक जब अपने चेहरे पे कलंक लगने नहीं दिया, पार्टी नहीं बदला, तो ये चुनाव के समय भी मैं कोई दल में जाना ठीक नहीं समझा और निर्दलीय चुनाव लड़ने का काम कर रहा हूं कि कोई दल में जाके कलंक नहीं लूंगा, निर्दलीय लड़ूंगा और कार्यकर्ताओं और जनता के भरोसे लड़ूंगा।
तो ये तरुण जी थे जिन्होंने कहा कि जिस तरह से जनता के मुद्दे हैं उनको उठाने का काम कर रहे हैं और ये जब जीत कर आएंगे तो उसे विधानसभा के पटल पर रखेंगे और कोशिश करेंगे कि जो जनता की समस्याएं हैं वो हल हो और जिस तरह से जनता इन पांच सालों में जो इन्होंने झेला है उससे इन्हें मुक्ति मिल जाए। कैमरा पर्सन अरुण के साथ मैं प्रियंका मिश्रा, abnews, Jamtara.
Tarun Gupta, Tarun Gupta, gas cylinder, gas cylinder, जीतेगा भाई जीतेगा। Jamtara का विधायक कैसा हो?